दोस्तों, अक्सर हम स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग या इन्वेस्टिंग के लिए कौन सा ऐप यूज करें, कौन से स्टॉक ब्रोकर के साथ अपना अकाउंट खुलवाएं, इस बात को लेकर हम हमेशा कंफ्यूज रहते हैं। कभी-कभी तो ऐसा होता है कि हम किसी ब्रोकर के साथ अकाउंट खुलवाते हैं और बाहर दिखाया कुछ और जाता है, लेकिन अकाउंट खुल जाने के बाद में अलग-अलग तरह के चार्जेस कटना शुरू हो जाते हैं, तब हम जाके परेशान हो जाते हैं। अगर आप भी स्टॉक ब्रोकर और उसके चार्जेस को लेकर कंफ्यूज हैं तो घबराने की बात नहीं है, क्योंकि आज मैं इंडिया के टॉप फाइव स्टॉक ब्रोकर जैसे Zerodha, Angel One, Groww, Upstox और धन का आज के इस वीडियो में इनके अकाउंट ओपनिंग चार्ज से लेके इनका account maintenance charge, AMC charge, DP charge और भी जितने तरह के चार्जेज होते हैं सबका डिटेल कंपैरिजन करने वाले हैं। और लास्ट में मैं आपको अपना खुद का ओपिनियन बताऊंगा कि अगर मुझे चूज करना होता तो मैं किस ब्रोकर को चूज करता और क्यों करता। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं इन सारे ब्रोकर के एक्टिव क्लाइंट के। एक्टिव क्लाइंट अगर आप नहीं जानते, एक्टिव क्लाइंट बेसिकली वो होता है जो कि पिछले एक साल के अंदर कुछ ना कुछ ट्रेड किया हो। अगर आप एक साल के अंदर कुछ भी अगर ट्रेड नहीं करते हैं तो आपका अकाउंट डोरमेंट में चला जाता है और उसके बाद में आपका अकाउंट इनएक्टिव हो जाता है। तो सबसे पहले बात करते हैं Zerodha का। Zerodha का दोस्तों छियासठ लाख से भी ज्यादा एक्टिव क्लाइंट है। वही अगर Groww की बात करें तो Groww का भी इकहत्तर लाख से ऊपर एक्टिव क्लाइंट है। उसके बाद आता है angel one. Angel one का दोस्तों 50 लाख प्लस एक्टिव क्लाइंट है। उसके बाद आता है Upstox. Upstox का भी 22 लाख से ज्यादा एक्टिव क्लाइंट है। और लास्ट में आता है धन। धन का दोस्तों 3 लाख से ज्यादा एक्टिव क्लाइंट है। चलिए एक्टिव क्लाइंट तो देख लिया हमने, अब देखते हैं कि ये ब्रोकर अपना सर्विस मार्केट में कब से दे रहे हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं Zerodha. Zerodha 2010 में स्टार्ट हुआ था और 2010 के बाद से अब तक अपना सर्विस दे रहा है। उसके बाद Groww की बात करें तो Groww 2016 में मार्केट में आया है। उसके बाद आता है Angel One. Angel One उन्नीस सौ छियानवे से अपना सर्विस मार्केट में दे रहा है। उसके बाद आता है Upstox. Upstox 2009 में आया है। और धन की बात करें तो धन 2021 में आया है। अब चलिए देख लेते हैं कि इनका ऐप कितना डाउनलोड्स है और उनके रेटिंग क्या क्या है। तो सबसे पहले Zerodha की बात करें तो इनका 1 करोड़ से भी ज्यादा डाउनलोड्स है और इनके ऐप का रेटिंग 3.9 है। वहीं Groww की बात करें तो Groww का 5 करोड़ से भी ज्यादा डाउनलोड्स है और उनके ऐप का रेटिंग 4.4 है। तीसरे नंबर पे आता है Angel One. Angel One का भी 1 करोड़ से ज्यादा डाउनलोड्स है और इनके भी ऐप का रेटिंग 4.4 है। उसके बाद में आता है दोस्तों Upstox. Upstox का भी 1 करोड़ से ज्यादा डाउनलोड्स हैं और इनके भी ऐप का रेटिंग 4.4 है। और सबसे लास्ट में आता है धन। धन का 10 लाख से ज्यादा डाउनलोड्स हैं और इनका ऐप का रेटिंग 3.9 है। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ ब्रोकर। तो सबसे पहले बात करें Zerodha का, तो Zerodha एक डिस्काउंट ब्रोकर है। उसके बाद Groww, Groww भी एक डिस्काउंट ब्रोकर है। उसके बाद आता है Angel One. Angel One दोस्तों फुल सर्विस ब्रोकर है। उसके बाद आता है Upstox. Upstox भी एक डिस्काउंट ब्रोकर है। उसके बाद आता है धन। धन भी एक डिस्काउंट ब्रोकर है। अब दोस्तों बात करते हैं चार्जेज के। चार्जेज में सबसे पहले हम अकाउंट ओपनिंग चार्ज देखते हैं। Zerodha में अकाउंट ओपनिंग चार्ज दो सौ रुपये इक्विटी में और सौ रुपये कमोडिटी में है। यानी कि अगर आपको इक्विटी में अगर अकाउंट ओपन कराना है तो उसके लिए दो सौ रुपये लगेगा और उसके साथ साथ कमोडिटी में भी ओपन कराना है तो उसके लिए सौ रुपये और एक्स्ट्रा लगेगा, यानी कि तीन सौ रुपये प्लस जीएसटी।
वही Groww की बात करें तो Groww में अकाउंट ओपनिंग चार्ज फ्री है। Angel One की बात करें तो Angel One में भी अकाउंट ओपनिंग चार्ज फ्री है। Upstox की बात करें तो Upstox में भी अकाउंट ओपनिंग चार्ज फ्री है। लास्ट में Dhan की बात करें तो Dhan में भी अकाउंट ओपनिंग चार्ज बिल्कुल फ्री है। अब बात करते हैं AMC चार्ज का। दोस्तों AMC चार्ज जानना बहुत ही जरूरी है क्योंकि हमारे डीमेट अकाउंट से AMC चार्ज के नाम पे थोड़ा थोड़ा चार्जेस कटते रहते हैं और हमें पता भी नहीं चलता है। Zerodha में AMC चार्ज की बात करें तो Zerodha में अगर आपका होल्डिंग वैल्यू पचास हज़ार से नीचे है तो आपका AMC चार्ज जीरो रुपया लगेगा, यानी कि कोई चार्ज नहीं लगेगा। वही अगर आपका पचास हज़ार से दो लाख के बीच में है तो आपको सौ रुपया प्लस अठारह परसेंट जीएसटी देना पड़ेगा और अगर दो लाख से ऊपर है तो आपको तीन सौ रुपया प्लस अठारह परसेंट जीएसटी देना पड़ेगा। वही Groww की बात करें तो Groww में आपका AMC चार्ज बिल्कुल फ्री है। Angel One की बात करें तो Angel One में first year AMC charge free है। उसके अलावा पचास हज़ार तक अगर आपका होल्डिंग वैल्यू है तो आपका उसमें भी कोई चार्ज नहीं लगेगा और अगर वही पचास हज़ार से दो लाख तक है तो आपका सौ रुपये प्लस अठारह परसेंट जीएसटी लगेगा। Upstox की बात करें तो Upstox का भी AMC चार्ज बिल्कुल फ्री है और Dhan की बात करें तो Dhan का भी AMC चार्ज बिल्कुल फ्री है। अब चलिए इनका ब्रोकरेज चार्जेस भी जान लेते हैं। दोस्तों Zerodha में अगर आप डिलीवरी ट्रेड लेते हैं तो वो बिल्कुल फ्री है। अगर वही इंट्राडे एंड फ्यूचर की बात करें तो उसमें आपको zero point zero three percent या बीस रुपये जो सबसे कम होगा वो देना पड़ेगा। ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन में आपको बीस रुपये फ्लैट चार्ज देना पड़ेगा। वही म्यूचुअल फंड आपको Zerodha में बिल्कुल फ्री मिल जाता है। अगला आता है Groww. Groww में आपका डिलीवरी ट्रेड में zero point zero five percent या बीस रुपये जो सबसे कम होगा वो आपको देना पड़ेगा। वही intraday and future and option में आपको फ्लैट बीस रुपये का ब्रोकरेज देना पड़ेगा। Groww में म्यूचुअल फंड बिल्कुल फ्री है। वही अब Angel One की बात करें तो Angel One में भी आपको डिलीवरी ट्रेड बिल्कुल फ्री मिल जाता है। इक्विटी इंट्राडे में आपको zero point zero three percent या बीस रुपये जो सबसे कम होगा वो आपको देना पड़ेगा। फ्यूचर एंड ऑप्शन की बात करें तो उसमें आपको बीस रुपये फ्लैट देना पड़ेगा। अब अगला ब्रोकर है Upstox. Upstox में आपको इक्विटी डिलीवरी में 2.5 परसेंट या ट्वेंटी रुपीज जो सबसे कम होगा वो आपको देना पड़ेगा। इक्विटी इंट्राडे की बात करें तो इसमें आपको 0.05 परसेंट या बीस रुपया जो सबसे कम होगा वो देना पड़ेगा। ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन में आपको फ्लैट बीस रुपये का ब्रोकरेज लगेगा और वहीं म्यूचुअल फंड की बात करें तो म्यूचुअल फंड बिल्कुल फ्री है। अब लास्ट में आता है Dhan. Dhan का आपका डिलीवरी ट्रेड बिल्कुल फ्री है। इंट्राडे एंड फ्यूचर में आपको 0.03 परसेंट या बीस रुपये जो सबसे कम होगा वही देना पड़ेगा। ऑप्शन की बात करें तो Dhan में दो कैटेगरी है, एक मेल अकाउंट का और एक फीमेल अकाउंट का। अगर फीमेल के नाम पे अकाउंट है तो आपको दस रुपये पर ऑर्डर देना पड़ेगा और अगर किसी भी मेल के नाम पे अकाउंट है तो आपको बीस रुपये पर ऑर्डर देना पड़ेगा। उसके बाद में म्यूचुअल फंड की बात करें तो म्यूचुअल फंड बिल्कुल जीरो है। दोस्तों अब इन सारे ब्रोकर के डीपी चार्ज को हम समझ लेते हैं। डीपी चार्ज अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूँ। डीपी चार्ज का मतलब होता है डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट चार्ज। अब ये चार्ज क्या होता है? ये चार्ज बेसिकली एक बैंक की तरह होता है। जैसे बैंक में पैसे जमा होते हैं ना, ऐसे ही डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स होता है जो शेयर्स को स्टोर करके रखता है और वो अपने इस सर्विस के लिए चार्ज काटता है, जिसको हम बोलते हैं डीपी चार्ज। दोस्तों डीपी चार्ज तभी लगता है जब किसी शेयर का ट्रांजैक्शन होता है और शेयर का ट्रांजैक्शन डिलीवरी ट्रेड में ही होता है। यानी कि अगर आप कोई भी शेयर आप बाई करके अगले दिन के लिए लेके जाते हो उस कंडीशन में उसमें डीपी चार्ज लगाया जाता है, क्योंकि अगर आपने डिलीवरी में कोई शेयर खरीदा है तो किसी ना किसी ने बेचा होगा उसी शेयर को उस सेलर से आपके पास लाने का काम डीपी करता है, यानी डिपॉजिटरी करता है। तो चलिए सबसे पहले Zerodha का डीपी चार्ज देख लेते हैं। Zerodha का डीपी चार्ज है दोस्तों पर शेयर के हिसाब से तेरह रुपये पचास पैसा प्लस जीएसटी। उसके बाद में अगर Groww की बात करें तो Groww का भी साढ़े तेरह रुपये प्लस जीएसटी चार्ज लगता है। उसके बाद में आता है angel one. Angel one में आपको बीस रुपये प्लस जीएसटी लगता है डीपी चार्ज। उसके बाद आता है Upstox. Upstox में साढ़े अठारह रुपये प्लस जीएसटी आपको चार्ज देना पड़ता है। उसके बाद सबसे लास्ट में आता है धन। धन में आपको साढ़े बारह रुपये प्लस जीएसटी आपको देना पड़ता है। अब चलिए बात कर लेते हैं ऑटो स्क्वायर ऑफ चार्जेस की। ऑटो स्क्वायर ऑफ चार्ज भी एक इंपॉर्टेंट चार्ज है दोस्तों, क्योंकि जब भी हम इंट्राडे में कोई ट्रेड लेते हैं तो वो ट्रेड जो है तीन से सवा तीन के बीच में ब्रोकर ऑटो स्क्वायर ऑफ कर देता है और उसी का वो कुछ ना कुछ चार्ज लगाता है। तो वो चार्ज किसी के बहुत ज़्यादा भी होते हैं और किसी के बहुत नॉमिनल होते हैं। तो चलिए हम पहले ऑटो स्क्वायर ऑफ चार्ज देख लेते हैं। ऑटो स्क्वायर ऑफ चार्ज की बात करें तो Zerodha में पचास रुपये प्लस जीएसटी लगता है। वहीं Groww की बात करें तो Groww में भी पचास रुपये प्लस जीएसटी है। Angel One की बात करें तो Angel One में बीस रुपये प्लस जीएसटी है। Upstox की बात करें तो Upstox में भी आपको पचास रुपये प्लस जीएसटी देना पड़ता है। वहीं Dhan की बात करें तो Dhan में आपको बीस रुपये प्लस जीएसटी लगता है।
तो ये था दोस्तों इंडिया के टॉप फाइव स्टॉक ब्रोकर का डिटेल कंपैरिजन। इन पांचों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट में पिन कर रखा है, तो आप जिस किसी के साथ भी अपना अकाउंट खोलना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट उस लिंक पे क्लिक करके आप अपना अकाउंट खोल सकते हैं। एक आखिरी बात, मेरे इस चैनल पे बहुत ही जल्द स्टॉक मार्केट बेसिक से लेकर एडवांस तक के सारे लर्निंग वीडियो सीरीज में आने वाले हैं, जिसमें आपको स्टॉक, ऑप्शन, फ्यूचर इन सब के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। आज की वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।